अगर हम लोग ज़िंदगी में कभी कोई power system सेटअप करने चले तो वहाँ पे हमें ज़रूरत पड़ेगी जनरेटिंग यूनिट की, यानी कि मुझे लोड को उठाने के लिए एक जनरेटिंग यूनिट लगानी पड़ेगी ना। अब वो जनरेटिंग यूनिट के लिए मुझे काफ़ी चीज़ें ध्यान रखनी पड़ेंगी। सबसे पहले वो इतनी सफिशिएंट हो कि वो लोड किसी भी तरीके के लोड को कैपेबल हो लोड को हैंडल करने की। दूसरा, जो यूनिट पर कॉस्ट पर यूनिट जनरेशन जो आ रही है, यानी कि जो हम एक यूनिट जो जनरेट करेंगे वो कितने रुपए की होगी, यानी कि कॉस्ट पर यूनिट जनरेशन जो होगी वो कम होनी चाहिए, वरना लोग पैसे ही नहीं देंगे। और तीसरा, आपका साइज जो है वो बिल्कुल प्रॉपर होना चाहिए ताकि हर तरीके के लोड के फ्लक्चुएशंस में वो स्टेबल रह सके। तो इन्हीं सब चीज़ों पे हम लोग आज चर्चा करेंगे और आज हम लोग बात करेंगे power system के बड़े कीमती फैक्टर्स की, बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर्स। जैसा कि आपने सुना होगा, लोगों के मन में डाउट होता है, बहुत सारे ऐसे टॉपिक होते हैं, for example load factor, demand factor, ठीक है, इस तरीके के जितने भी फैक्टर्स हैं इन सब की चर्चा करेंगे। तीन चार पार्ट के अंदर ये सीरीज तैयार होगी, ठीक है, तो आप लोग इस पूरी सीरीज को देखते रहना। सारे के सारे कॉन्सेप्ट, यानी कि जो भी लोड का और पावर यूटिलिटी कह लो या जनरेटिंग यूनिट कह लो, इनके बीच का जो भी रिलेशन है ये सब कुछ क्लियर कर देंगे हम लोग, देख लेंगे कितने तरीके के फैक्टर्स होते हैं। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला होता है connected load. सारे फैक्टर समझने से पहले हमें समझना पड़ेगा कि भाई connected load क्या होता है। तो अगर connected load की डेफिनेशन पे ध्यान दें तो बेसिकली ये सम होता है कंटिन्यूस रेटिंग का, जो भी इक्विपमेंट हमारे सिस्टम सप्लाई सिस्टम से कनेक्टेड है। नाउ अब यहाँ पे एक बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है कि ये कंटिन्यूस रेटिंग क्या है। तो कंटिन्यूस रेटिंग का मतलब होता है कि मैक्सिमम पावर जो कि एक लोड ड्रॉ कर सकता है किसी भी power system से ऑन अ कंटिन्यूस बेसिस, मतलब लगातार चलते हुए विदाउट हीटिंग, यानी कि कि वो सारे इक्विपमेंट की कंटिन्यूस रेटिंग अगर एड ऑन कर दें तो वो हमें मिल जाएगा नंबर ऑफ connected load, यानी कि वहां से हमारा connected load का हिसाब किताब निकल के आ जाएगा। ठीक है, क्लियर हो गया यहाँ पे। Now for example मेरे घर में एक लैपटॉप है, वो सौ वाट का है, एक टीवी है, चलो पहले वाला टीवी ले लेते हैं, टीवी है सौ वाट का, लैपटॉप है साठ वाट का, एंड एक पावर प्लग है, पावर प्लग लगा हुआ है, यानी कि पावर प्लग मतलब जहाँ पे हम लोग हैवी लोड लगाते हैं, पाँच सौ वाट का पावर पॉइंट है। ठीक है, तो ये हो गया हमारा पावर पॉइंट। ना अगर मैं इस घर का connected load निकालूं तो बेसिकली connected load निकल के आएगा one into hundred plus sixty into one plus five hundred into one, यानी कि नेट मोटा मोटा connected load निकल के आएगा छः सौ साठ वाट का। क्लियर हो रहा है यहाँ पे। ना अब देखो यहाँ पे एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज हुई, यहाँ पे जो पाँच सौ वाट का पावर पॉइंट दे रखा है, ठीक है, connected load में यहाँ पे एक बड़ा अंतर आ जाता है, it doesn't matter load are running और नॉट, यानी कि connected load के अंदर वो सारे लोड आ जाते हैं जो आपके घर के अंदर मौजूद हैं, भले ही वो चल रहे हों कि नहीं चल रहे हों। यानी कि अगर आपका लैपटॉप, टीवी जो भी है वो अगर आपका घर के अंदर है और उसका प्लग लगा हुआ है, भले ही वो बंद है, तो वो सबका सब connected load के अंदर गिना जाएगा। यानी कि इवन अगर पावर पॉइंट का सॉकेट आपका खाली पड़ा है, ठीक है, मान के चलते हैं आपने अपने घर के अंदर दस पावर पॉइंट के सॉकेट लगवा लिए, तो वो सारे के सारे सॉकेट भले ही खाली पड़े हों पर वो सब के सब काउंट होंगे connected load के अंदर। क्लियर हो रहा है, ये बात समझ में आ गई। This is the most important and crucial point, ये काफी ज्यादा क्रूशियल पॉइंट हो जाता है। तो connected load समझ में आया, ये थोड़ा सा डिफरेंट होता है, यानी कि हम लोग की जनरली क्या होता है कि भाई अगर हमारे घर के अंदर मान के चलते हैं तीन टीवी हैं, ठीक है, और सौ सौ वाट के टीवी हैं, ठीक है, और हम अभी एक टीवी चला रहे हैं तो हमें लगेगा कि connected load पावर स्टेशन पे केवल 100 वाट का नहीं। जब हम connected load की बात करते हैं तो हम बात करते हैं सारे इक्विपमेंट्स की जो कि रन कर रहे हो या नहीं कर रहे हो, इट डजेंट मैटर। तो यानी कि अगर हम तुमसे कहें कि तुम्हारे घर में तीन टीवी हैं तो तुम्हारा connected load कितना होगा, तो 300 वाट का connected load होगा तीन टीवी का, भले ही तुम एक टीवी चला रहे हो या दो टीवी चला रहे हो या तीनों चला रहे हो। Connected load must be equal to the sum of all the equipment, continuous rating of the all equipment. समझ में आ रही बात है, क्लियर हो गया यहाँ पे। देखो इस डेफिनेशन में यहाँ पे ये बड़ा इंपॉर्टेंट है यार, बहुत बार कंफ्यूजन रह जाता है और हम लोग क्या करते हैं, गलत चीज़ें समझ लेते हैं। तो इसीलिए यहाँ पे मेरा काम है कि ये सारी चीज़ें आपको क्लियर करना। तो connected load समझ में आया, समझ में आ गया हो बिल्कुल अगर आपको, तब हम आगे चलेंगे। क्लियर हो गया यहाँ पे, ओके। तो ये हो गया connected load. अब दूसरी बात कर लेते हैं maximum demand. तो maximum demand क्या होता है, ये दूसरी इंपॉर्टेंट टर्म है। ये ग्रेटेस्ट डिमांड होती है connected load की during a given period of time, यानी कि एक पर्टिकुलर समय पे जितना भी लोड कनेक्टेड था उसकी maximum demand कौन सी आई, ठीक है। तो फॉर एग्जांपल ये कर्व था, लोड कर्व, हम लोगों ने पुराने लेक्चर्स में इसको ड्रॉ करा था। तो यहाँ पे देख सकते हो कि लोड, कंटिन्यूस लोड कनेक्टेड था, इसके अंदर connected load थे हमारे पास, पर एक ऐसा समय, मतलब वो समय जिसमें maximum demand आई वो कौन सा था, वो हमारा जो टाइम था वो था आठ से चार के बीच में, सुबह आठ बजे से लेकर शाम के चार बजे तक हमारे पास maximum demand थी। तो ये यानी कि ग्रेटेस्ट डिमांड, ग्रेटेस्ट डिमांड कब आई, यहाँ पे आई ग्रेटेस्ट डिमांड बीस मेगावाट या किलोवाट, जो भी हमारा चार्ट यूज करा था हमने। So this is your maximum demand, clear हो गया। तो maximum demand मतलब वो पीक पॉइंट लोड कर्व का, जहां पे हम लोग maximum demand रखते हैं या मैक्सिमम पावर ड्रॉ करेगा हमारा load, connected load with the from the power system. समझ में आ रही बात ही, क्लियर हो गया यहाँ पे। तो maximum demand की अगर हम बात कर लें, maximum demand हमेशा connected load से कम होगी। ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि maximum demand जो भी होगी वो हमेशा connected load से कम होगी, ठीक है। और ऐसा होना भी चाहिए। इसको जरा समझते हैं एग्जाम्पल से। मान के चलते हैं हमारे पास तीन घर हैं, ठीक है। एक घर के अंदर पांच बल्ब हैं, तीन पंखे हैं, दो टीवी हैं। दूसरा घर है, थोड़ा अमीर लोग हैं, इनके अंदर दस बल्ब हैं, दो फैन है, दो टीवी, एक लैपटॉप भी है। और तीसरा घर है, ये थोड़ा गरीब का घर है, इसके अंदर क्या है, दो बल्ब है, एक पंखा, एक टीवी है, ठीक है। ये ये पूरा लोड है। तो this is, these are the connected load. यानी कि अगर मैं connected load की बात करूं तो ये जो पांच बल्ब हो गए, तीन पंखे, दो टीवी, ये सब connected load के अंदर आ जाएंगे। दीज आर connected load, भले ही चल रहे हो या नहीं चल रहा हो, घंटा फर्क नहीं पड़ता। समझ में आ रही बात ये? तो these are connected load. Now अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज आ जाती है कि सारे के सारे कंज्यूमर कभी भी एक बार में सारे लोड तो ऑन नहीं करेंगे, समझ में आ गई। तो इसीलिए connected load हमेशा ज्यादा होगा maximum demand से, ठीक है। अब maximum demand, maximum demand basically ये होगी, फॉर एग्जांपल सुबह केवल इसने पांच बल्ब जलाए, अब आठ से चार के बीच में इसके पांच बल्ब तीन फैन चल रहे होंगे, इसके दस बल्ब दो लैप टीवी चल रहे होंगे, इसके तीन बल्ब एक फैन एक टीवी चल रहा होगा। तो ये क्या है, ये पूरे दिन भर में ऑन होने वाला सबसे ज्यादा लोड है।
ठीक है, तो ऑन होने वाला सबसे ज्यादा लोड है, तो this is what we called maximum demand, ये हो गई maximum demand. लेकिन इसकी टोटल डिमांड कितनी है, टोटल connected load कितना है, टोटल connected load है इतना सारा, इतना सारा, इतना सारा। तो ऑब्वियसली चीज़ है maximum demand कितनी भी हाई हो connected load से हमेशा कम होगी। रीजन क्या है, क्योंकि जितने भी कंज्यूमर हैं वो कभी भी सारे के सारे लोड को एक ही समय पे ऑन नहीं करेंगे। That is the main difference. Clear हो रहा है यहाँ पे, समझ में आ रही? तो maximum demand ये बताता है कि किसी भी एक टाइम पे ऐसा वो स्पेशल टाइम, कोई भी टाइम हो सकता है जब मैक्सिमम लोगों ने अपने घरों की चीजें एक साथ खोल रखी हो। तो maximum demand बताता है कि टुगेदरनेस, यानी कि जब हमने एक साथ चीजें खोल रखी हैं, बस इतना ही। टुगेदर कब खोल रखी हैं, समझ में आ रहा है? तो एक साथ हमने जब ज्यादा चीजें खोल लेते हैं तो वो होती है maximum demand system पे, यानी कि मैक्सिमम लोड जो एक समय में हम लोगों ने अप्लाई करा पूरे दिन के अंदर, लेकिन हमेशा ये connected load से कम होगा। ये बात आपको याद रखनी है, इस पर डायरेक्ट MCQ पिक्चर में आ जाएगा और तुम नहीं लगा पाओगे अगर नहीं ध्यान से समझा होगा, ठीक है। connected load हमेशा ज्यादा होगा। अरे तुम्हारे घर में यार बीस मान के चलते हैं तुम्हारे घर के अंदर बीस बल्ब हैं, तो क्या सारे बल्ब जल रहे होंगे एक ही टाइम पे? और अगर तुम्हारे घर के सारे बल्ब जल रहे होंगे तो क्या ये भी जरूरी है कि पड़ोसी के घर में जल रहे हो? बात समझ में आ रही? मान के चलते तुम्हारे घर में शादी, तुम कहोगे हम तो सारी लाइटें जलाएंगे, हम बहुत दिलदार आदमी हैं, चलो तुम जला लोगे, लेकिन तुम्हारा पड़ोसी, उसका पड़ोसी, उसका पड़ोसी, सब तो ऐसे नहीं होंगे ना। तो कभी भी ऐसा नहीं होगा कि सबके सब घरों के सारी लाइटें, सारे लोड एक साथ चल रहे हों। क्लियर हो रहा है? साथ ही साथ पावर पॉइंट जो हमने लगाया था, मतलब सब लोग एक साथ प्रेस कर रहे हैं, ऐसा भी नहीं होगा। समझ में आ रही बात ये? So that is the main point, यानी कि कभी भी connected load हमेशा किसी भी कंडीशन में maximum demand से ज्यादा ही होगा। I hope समझ में आ रहा होगा। देखो यार ये है क्या ना, बुक्स में हम लोग हमेशा इन कॉन्सेप्ट को रट लेते हैं बस, लेकिन मेरा काम है गहराई में उतरना, बिल्कुल डेप्थ में जाके आपको चीजें बताना, ताकि कोई भी किसी भी तरीके कंफ्यूजन ना रहे। सही है? तो इसीलिए मैं एक एक पॉइंट क्लियर करता चल रहा हूं। पिछली स्लाइड में हमने देखा था connected load का क्या मतलब होता है, जो मिसकंसेप्शन था, हमें लगता था वो लोड जो सप्लाई में जिस समय ऑन है वो connected load है। नहीं, तुम्हारे घर के जितने भी लोड हैं वो सब connected load का पार्ट है। क्लियर हो रहा है यहाँ पे, भले ही वो ऑन हो या नहीं हो। Now maximum demand, now अब अब चलते हैं इंपॉर्टेंस क्या है maximum demand की। maximum demand की अगर क्या इंपॉर्टेंस हो सकती है, तो भैया ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। maximum demand जो है ये डायरेक्टली अफेक्ट करती है size and capacity of power station. यानी कि अगर तुम एक स्टेशन लगाना चाह रहे हो, एक यूटिलिटी हो और तुम चाह रहे हो एक जनरेटिंग यूनिट, एक thermal power plant अपने घर के पास सेटअप करना चाह रहे हो, ऐसा इतना बढ़िया सा, तो वो कितना साइज होगा, अल्टरनेटर कितने लगाओगे, उसकी कैपेसिटी क्या होगी, कितने रेटिंग के अल्टरनेटर्स होंगे, तुम्हारा जो thermal power plant है वो कितनी पावर बनाएगा, ये सब कहाँ से डिसाइड करोगे? तो ये सब डिसाइड होता है maximum demand से। अब देखते हैं ये कैसे। तो यहाँ पे maximum demand हमारी जो है वो मस्ट मीट होनी चाहिए किसी भी कंडीशन में। यानी कि जो भी तुम्हारा जनरेटिंग power plant है, कोई भी तुम power plant ले लो, वो हंड्रेड परसेंट उसको डिमांड तुम्हारी मीट करनी चाहिए, maximum demand, ठीक है। तुम्हारे जो भी लोड कर बनेगा, जो भी लोड है, उसकी जो पीक डिमांड है वो तुम्हारा स्टेशन हंड्रेड परसेंट फुलफिल करने लायक होना चाहिए। अब इसको जरा समझ लेते हैं। फॉर एग्जांपल एक लोड कर्व ड्रॉ करते हैं, ये एक सुंदर सा हरे रंग का लोड कर्व आ गया, तो ये तुम्हारी कॉलोनी का लोड दिखा रहा है, यानी कि मान के चलते हैं कि मैक्सिमम टाइम पे तो लोड नॉर्मल है, बीच में पीक टाइम आया, तो तुम्हारा जो भी तुम स्टेशन बना रहे हो, ठीक है, तो ये मान के चलते हैं maximum demand है, तो it must fulfil this maximum demand. तो यानी कि जो तुम्हारा स्टेशन है, जनरेटिंग स्टेशन, जो भी थर्मल या न्यूक्लियर बना रहे हो, यहाँ वैसे डायग्राम ये न्यूक्लियर का है, तो अगर nuclear power plant बना रहे हो तो इसकी जो कैपेसिटी होगी वो must be above the maximum demand. Clear हो रहा है, बात समझ में आ रही? तो जो भी हम power plant बनाएंगे भैया उसकी कैपेसिटी हंड्रेड परसेंट ज़्यादा रखेंगे maximum demand से, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, जब भी आप कोई भी प्लांट तैयार करोगे उसकी जो प्लांट की जो कैपेसिटी होनी चाहिए वो मस्ट मीट maximum demand को फुलफिल। इसीलिए maximum demand का इतना ज़्यादा क्रेज है, इतना होल्ला जो हमने मचा रखा है, तो maximum demand इसलिए एक इंपॉर्टेंट पैरामीटर हो जाता है। नाउ अब चलते हैं पहला फैक्टर। अभी तक तो सारे बेसिक टर्म बताए मैंने आपको, बताया कि भाई लोड क्या होता है, लोड कर्व क्या होता है, लोड ड्यूरेशन कर्व क्या होता है। Then हमने फैक्टर्स पे आए तो मैंने आपको connected load बताया, then connected load के बाद हमने बताया maximum demand क्या होती है। अब बात करेंगे demand factor की, पहला आपके सामने आ रहा है पहला फैक्टर, ठीक है। तो demand factor, now demand factor की अगर हम इक्वेशन की बात करें, फॉर्मूले की, तो वो होता है maximum demand अपॉन में connected load. यानी कि अगर तुमसे कहीं पेपर में पूछ लिया जाए कि what is demand factor, तो डायरेक्टली लिख देना it is the ratio of, ठीक है, it is the ratio, इसका ratio maximum demand divide by connected load. यानी कि जो तुम्हारा, जो भी तुम्हारा सिस्टम है उसकी maximum demand कितनी है, this is the maximum demand कितनी आ रही है, और लोड कितना कनेक्टेड है। यानी कि तुम्हारे आज जो कॉलोनी है उसकी maximum demand कितनी हो सकती है किसी भी समय पे, और दूसरा वहां पे लोड कितना कनेक्टेड है, समझ में आ रही connected load, ठीक। ये वैल्यू हमेशा वन से कम होती है। अभी हमने पीछे सीखा ही था, मैंने अभी आपको बताया था कि maximum demand हमेशा कम होगी connected load से। क्यों? क्योंकि एक ही समय पे यार सारे लोग अपने घरों के लाइट पंखे दिवाली नहीं मचाएंगे, समझ में आ रही बात ये। तो it is always less than one. एक तो ये इंपॉर्टेंट फैक्टर है, इस पर डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाता है, इसके ऊपर डायरेक्टली क्वेश्चन मिल जाएगा कि demand factor की वैल्यू कितनी हो सकती है, greater than one, equal to one, less than one या नन, ठीक है। तो इस तरीके से ऑप्शन डायरेक्टली पेपर में क्वेश्चन तुम्हें आ जाएंगे। Now example से समझते हैं। तो एग्जाम्पल के मान के चलते हैं कि भैया किसी कोई कॉलोनी है उसकी maximum demand जो है, या कोई शहर है, कुछ भी हो सकता है, उसकी maximum demand अस्सी मेगावाट है, ठीक है। वहीं पे जो लोड कनेक्टेड है वो है सौ मेगावाट का, यानी कि जो हमने कनेक्शन लिया हुआ है, जो घरों का कनेक्शन है, जो हमने कनेक्शन लेते हैं ना घर का, तो घरों के जो कनेक्शंस लिए हुए हैं वो कितने लिए हैं, सौ मेगावाट के, पूरे शहर के सौ मेगावाट के टोटल कनेक्शंस हैं। और maximum demand किसी भी समय रात में, सुबह, जब भी पूरे दिन 24 घंटे के अंदर मैक्सिमम से मैक्सिमम जो डिमांड आई है स्टेशन के पास वो आई है 80 मेगावाट। तो भैया इसका demand factor कितना होगा, तो डिवाइड कर दो 80 डिवाइड बाई 100, सीधा सा आंसर पॉइंट एट इसकी आंसर आ गया। समझ में आ रही बात ये ना। अब इंपॉर्टेंस की बात कर लेते हैं। इंपॉर्टेंस क्या होता है, तो demand factor अगेन हेल्प करता है भैया कैपेसिटी प्लांट की, यानी कि जो प्लांट की इक्विपमेंट है उसकी कैपेसिटी कितनी रखनी है, वही जो मैंने पीछे समझाया था कि भैया जो power plant बना रहे हो उसकी कैपेसिटी कितनी रखनी है, कितने अल्टरनेटर इस्तेमाल करने हैं, कितने साइज का स्टेशन तैयार करना है, ये सब कुछ हम maximum demand, connected load, इन्हीं सब पर डिपेंड करेगा। तो again demand factor is an crucial parameter. Okay, now next बात कर लेते हैं average load की। average load ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट है यार, ये मैंने वैसे ऑलरेडी लोड कर्व के अंदर आपको average load बताया था, फिर से बता देता हूँ, बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि तो average load क्या होता है, बेसिकली एवरेज कितनी डिमांड आई पावर स्टेशन के ऊपर पूरे दिन के अंदर। यानी कि अगर हम बात करें, ये हमारा लोड कर्व है, तो ये लोड कर्व क्या है कि भाई 24 घंटे के अंदर डिमांड ऐसे ऐसे करके ऊपर नीचे फ्लक्चुएट होती रही, तो इसका अगर एवरेज निकाल लें, so this is the average load. समझ में आ रही बात ही? अगर हम इसका एवरेज निकाल लें कि भैया जो दिन भर में लोड ऊपर नीचे हुआ है तो हर घंटे कितना ऑन एन एवरेज आपके स्टेशन पे डिमांड आई, ठीक है। जैसे वो कहता नहीं है कि भाई माइलेज कितना देती है गाड़ी, तो वही वाली बात है कि भैया दिन भर तुम्हारे में कभी किसी समय में मान के चलते तुम्हारा 80 मेगावाट तक लोड गया है, कभी लोड जो था वो 10 ही मेगावाट रह गया, फिर लोड हुआ तो 40 मेगावाट हो गया। तो ऑन एन एवरेज यानी कि ऑन एन average load कितना गया है पर आवर, ये तुम्हारा होता है average load. समझ में आ रही बात ही, average load हो गया, क्लियर हो गया। निकालते हैं कैसे, फॉर्मूला सिंपल। अच्छा पीरियड एक और समझ लेना, पीरियड से यहाँ पे एक बात आई, पीरियड यहाँ पे तीन हो सकते हैं, डेली, वीकली और एनुअल, ठीक है। तो अब पीरियड देखो तीन हो सकते हैं, ये हमने डिस्कस कर लिया ना। अगर हम फॉर्मूला देख लें तो भैया अगर डेली का निकाल रहा हूँ, यानी अगर तुमसे मैं पूछता हूँ कि ऑन एन एवरेज एक डेली भाई कितना लोड आप आपका स्टेशन हैंडल करता है, तो सिंपल करना क्या है, टोटल नंबर ऑफ यूनिट जो कि डिमांड हुई या कह लो जनरेटेड हुई, यहाँ पे एक बात ध्यान रखना क्योंकि power generated must be equal to the power demanded, ये मरते दम तक याद रखना ये इक्वेशन, क्योंकि यही इक्वेशन सब कुछ है और ये हमेशा वैलिड रहेगी। तो कुछ बुक्स में डिमांडेड लिखा होता है, कुछ बुक्स में यहाँ पे डिमांड की जगह जनरेटेड लिखा होता है, तो वहाँ कंफ्यूज मत होना, लगभग बराबर ही चीज़ है, ठीक है। तो डेली average load अगर निकाला, आपसे कहा जाए कितना निकल के आया, तो आपको क्या करना है कि हम ये पूछ रहा है कि दिन में दिन का एवरेज कितना है, तो तुम कह दोगे भाई ठीक है नंबर ऑफ यूनिट जो हमने कंज्यूम करी है, डिमांड करी है, एक दिन में जो डिमांड आई, यानी कि लगभग फॉर एग्जांपल सर्टेन डिमांड आई, और 24 घंटे से उसे डिवाइड कर दोगे तो पर आवर का लोड निकल के आ जाएगा एक दिन का ऑन एन एवरेज डेली का। समझ में आ रही बात ये? यानी कि तुमसे कहूँ मंडे को स्पेशली एक दिन उठा लेते हैं, मस्त सा बर्थडे मान लेते हैं हमारा, तो मंडे को अगर मैं पूछ लूँ पावर स्टेशन वाले से कि भैया आज आपका average load कितना रहा, तो वो क्या करेगा, दिन भर में जो भी लोड आया है, जो भी यूनिट्स की डिमांड आई है, उसको units in a particular day on Monday, unit जो कंज्यूम हुई ऑन मंडे, और उसको डिवाइड कर देंगे घंटे से, तो सिंपली हमारा निकल के आ जाएगा उस दिन का average load. ना अगर मैं तुमसे पूछूं कि पूरी जनवरी में, पूरी जनवरी में भाई आपका, आपके स्टेशन पे ऑन एन एवरेज पर घंटे का क्या लोड रहता है, तो वहां पे एवरेज कैसे निकालेंगे? तो पहले तो पूरी जनवरी में कितने घंटे होंगे, तो 24 into days in a month, ठीक है। फॉर एग्जांपल जनवरी है तो जनवरी का मतलब 24 इंटू 31 डेज, ठीक है। तो ये तो निकल के आके टोटल नंबर ऑफ आवर्स और total number of unit demanded in a month, यानी कि टोटल डिमांड कितनी आई यूनिट्स की, ठीक है। तो समझ में आ गई बात, ये क्लियर हो गया। हमने लोड कर बना के देखा था, average daily load curve, weekly load curve, annual load curve, monthly load curve, ये सब बनाए थे। बस उसी का इस्तेमाल करके average load भी निकालना है। तो अगर तुमसे कोई पूछ ले कि भाई मंथली यानी कि पूरे जनवरी में ऑन एन एवरेज पर घंटे, देखो एक बात ध्यान रखना बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है, नीचे पर आर ही रहेगा हमेशा और ऊपर आएंगे नंबर ऑफ यूनिट्स, ठीक है, यूनिट्स कितनी भी हैं तुम्हारी, ठीक है, समझ में आ रही बात ये। तो यहाँ पे पूछ रहा है कि हर घंटे पूरे मंथ में, पूरी जनवरी में ऑन एन एवरेज तुम्हारे हर घंटे कितना लोड रहा, तो ये बात समझ में आ रही है। तो पहले तो इक्वेशन क्या कह रही है वो बात अपने बिल्कुल क्लियर कर लो, दिमाग में बैठा लो। तो मंथली एवरेज, average load मतलब मंथली पूरे एक पर्टिकुलर मंथ का। फॉर एग्जाम्पल मैं कह रहा हूं कि दिसंबर में, दिसंबर में तुम्हारे स्टेशन पे ऑन एन एवरेज पर घंटे कितना लोड रहा, तो मैंने निकाला, फॉर एग्जाम्पल मैंने निकाला 52 मेगावाट पर आवर, यानी कि पर आवर यानी कि हर घंटे ऑन एन एवरेज, मतलब आगे पीछे हो सकता है लेकिन एवरेज अगर निकाल लूंगा तो मैं कहूंगा दिसंबर में हर घंटे हमारा स्टेशन 52 मेगावाट का लोड जो था वो डिलीवर कर रहा था। So that is the point. समझ में आ गई बात ये, बिल्कुल एकदम क्रिस्टल क्लियर हो गया होगा, सही है ना। इसी तरीके से अगर मैं पूछता हूँ भाई पूरे 2022 में तुम्हारा ऑन एन एवरेज कितना लोड था, तो अब क्या होगा 2022 में यानी पूरा साल आ गया, तो अगर पर घंटे में निकालना है तो नंबर ऑफ आवर्स को मल्टीप्लाई कर देंगे नंबर ऑफ डेज से एक साल में जितने होते हैं, तो 365 ले ले रहा हूँ, 365 वाला साल ले ले रहा हूँ, तो 365 इंटू 24, एक दिन के अंदर 24 आवर्स, 365 दिन के अंदर 24 इंटू 365, ये हो गए आवर्स, ठीक है। अब नंबर ऑफ यूनिट कितनी हमने जनरेट करी पूरे साल में, तो वो ऊपर लिख दिया कि पूरे साल में हमने इतनी यूनिट जनरेट करी। तो यहां से निकल के आ गया एग्जाम्पल के तौर पे 50 मेगावाट पर आवर, यानी कि भाई जो भी तुमने स्टेशन बनाया है पूरे साल में हर घंटे उसने 50 मेगावाट का लोड डिलीवर किया है। क्लियर हो रहा है यहाँ पे बात, बिल्कुल समझ में आ रही, बहुत ही सिंपल सा है। देखो यार ये इतना डिटेल में कोई नहीं बताता है, सारे लोग फॉर्मूले बता देंगे और आगे बढ़ जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे डेप्थ में जाने का काम हमारा है, इसीलिए तो यहाँ पे आपको हर चीज़ समझनी है, हर एक क्वेश्चन कुछ कहती है अगर आप उसको ध्यान से समझ पाओ। तो एनुअल average load समझ में आ गया, क्या कह रहा है एनुअल average load. अगर फॉर एग्जांपल कहीं लिखा है 50 मेगावाट पर आवर, इसका क्या मतलब हुआ कि उस पूरे साल जो तुम्हारा जनरेटिंग स्टेशन था उसने 50 मेगावाट प्रति घंटा की रेट से पावर को बनाया है या उस पर लोड रहा है। क्लियर हो रहा है यहाँ पे, यानी कि जो डिमांड आई है हमारे स्टेशन पे पूरे 2022 में ऑन एन एवरेज 50 मेगावाट पर आवर की डिमांड हमारे स्टेशन पर रही है। So that is the point. Clear हो गया यहाँ पे। तो ये हो गया average load. क्लियर हो गया। average load मैंने एक बार लोड कर में भी कवर किया था, नाउ यहाँ पे वापस से उसे आपके लिए कवर कर दिया है। Now this is the something different, यानी यहाँ पे थोड़ा सा हमने फॉर्मूले कवर किया है, वहां पे थोड़ा कर्व से केवल कवर किया था। तो I hope दोनों चीज समझ में आ गई होंगी।
ना अगर आपको मेरा चैनल पसंद आता है, इतने डीप इनसाइट जाके जो हम लोग बात करते हैं, जो असली इंजीनियरिंग सीखते हैं, अगर वो पसंद आती है तो हमारे चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं, सब्सक्राइब करके, लाइक करके, सुपर थैंक्स भी भेज सकते हो यार अगर मन है तो, और शेयर करके हमारे लेक्चर्स को, ठीक है। आपने अपना कीमती समय दिया उसके लिए धन्यवाद। ये अभी बस शुरुआत है, लाइन से पावर फैक्टर्स, ऐसी टाइप के पावर फैक्टर नहीं, power system फैक्टर्स, यानी कि ऐसे फैक्टर जो power system को डिजाइनिंग में हेल्प करते हैं, उन सब के ऊपर चर्चा करेंगे। अभी बहुत कुछ आने वाला है, डाइवर्सिटी फैक्टर, load factor, ये सब बड़ा चर्चा होने वाला है। आपने अपना कीमती समय दिया उसके लिए धन्यवाद।